हेलो एवरीवन, कैसे हो? तो चलिए आज आपके साथ मैं शेयर करती हूँ बेबी मालिश, क्योंकि मेरे पास काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी कि बेबी मालिश शेयर कीजिए। तो तब से मौसम भी ठीक नहीं था, सर्दी थी, तो इसलिए नहीं कर पाए थे, तो मैं आज कर रही हूँ। तो यहाँ पर हम मालिश कर रहे हैं पीहू की, जो देसी घी होता है घर का उसकी, क्योंकि देसी घी की और कोकोनट ऑयल की मालिश सबसे बेस्ट होती है बच्चे के लिए। तो बस हम उसी की कर रही हैं। यहाँ पर घी को थोड़ा नॉर्मल कर लिया था हमने, तो उसके बाद में अब स्टेप बाय स्टेप पहले टांगों पे करेंगे, बच्चे की टांगों पर, और हल्के हाथ से लगाकर तो थोड़ा ऐसे हल्के हाथ से करते रहेंगे और बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। उसके पैरों पर भी करनी है तो काफ़ी आराम मिलता है, बच्चा भी खुश हो जाता है। मतलब उसको ऐसी आदत पड़ जाती है कि उसको मालिश कराकर नींद भी आ जाती है बच्चे को, बच्चा खेलता रहता है। तो मालिश करने के बहुत फ़ायदे होते हैं। तो उसके बाद अब हाथों पर भी उसी तरीके से कर देंगे, हाथों में थोड़ा थोड़ा घी लेकर और दोनों हाथों से हल्के हाथों से उसकी फिंगर पर भी अच्छे से कर देंगे। तो उम्मीद करूंगी कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। जैसे आपने मुझे बेबी बाथ की वीडियो पर प्यार दिया है, इस पर भी ऐसे ही प्यार देंगे। तो बस इसी तरीके से फिर बच्चे की पूरी बॉडी की ऐसे ही मालिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हाथों पर भी हल्का सा घी लगा ले, तो हम इसके चेस्ट की और स्टमक की कर देंगे यहाँ पर। तो साथ में बच्चे के साथ ऐसे थोड़ी एक्सरसाइज भी हो जाती है, इससे देखिए पीहू काफ़ी खुश हो रही है, वो हंस भी रही है, क्योंकि बच्चे के साथ ऐसी ही हल्की फुल्की एक्सरसाइज बहुत अच्छी रहती है। तो उसके बाद इसके फेस पर भी हल्के हाथों से यहाँ पर फेस पर भी करेंगे। बस ध्यान रखिए मालिश हमेशा हल्के हाथों से ही करनी चाहिए, जिससे कि बच्चे को किसी तरह का कोई पेन ना हो और बच्चा खुशी खुशी करा ले। जैसे कि पीहू को देखिए वो कितनी खुश हो रही है, खुशी खुशी मालिश करा रही है। तो इसके बाद अब यहाँ पर करेंगे बैक पर। तो इसको ऐसे कोई पिल्लो ले लो या फिर अपने पैरों पर लिटा लो बच्चे को, तो उससे वो थोड़ा कंफर्टेबल हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए पीहू को लिटा लिया है पिल्लो पर। तो उसके बाद इसकी अब यहाँ पर पीठ पर घी लगा लिया है हाथों में, तो पीठ पर ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में इसकी मालिश करेंगे। तो उसके बाद इसकी फुल बॉडी पर मालिश हो चुकी है और ऐसे ही बच्चे के सिर में मालिश करनी है उसके। तो उसके बालों में भी अच्छे से घी जब तक करनी होती है कि जब तक स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होता है पूरा घी। तो देखिए यहाँ पर पूरी मालिश हो चुकी है। अब फिर से थोड़ी सी एक्सरसाइज करेंगे और पीहू हंस रही है। तो बस चलिए आपसे मिलती हूँ और नेक्स्ट वीडियो में। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना।